नमश्कार आप देखें इंसाइडर लाइब और मैं हूँ आपके साथ में निहासे इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग जारकन प्रदेश सिकार समिती द्वारा सर्व सम्मति से नेड़ने लिया गया रामगर विदान सबा उपचुनाव 2023 में जारकन पार्टी के प्रत्याशी स संतोष महतों को आई यू एमल ने बिना सर्थ अपना पूर्ण समर्थन दिया रामगर के एक नीजी होटल में जारकन पार्टी ने प्रेस वार्टा का आयोजन किया जिसमें जारकन पार्टी के अशोक भगत मौजूद थे प्रेस वार्टा के दौरान अशोक भगत ने कहा क आजव विभिन पार्टी को छोड़कर ज़ार्कण पार्टी का दामन थामा है जार्कन पार्टी के पैंडरे सचिव अशोक भगत ने कि 15 वर्षों से रहे आजसु पार्टी के चंद्रप्रकाश चौधरी उन्होंने किसी कारिकर्टा को सामने नहीं लाया अपनी पत्नी को लेकर चुनाओं में आये हैं वहीं दूसरी और कॉंग्रेस के आंदोलन कारी नेत्री पूर्व विधायक ममता देवी के पती को मैदान मे तारा गया है वही अशोक भगत ने यह भी कहा कि दोनों बड़ी पार्टियां के पास में उम्मिद्वार नहीं है जनता को बेवकुफ बनाने का लोग काम कर रहे हैं यहां कि जाग रूक जनता इस बार लोगों को सबक जरू सिखाईगी इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग दोनों के विचार धारा एक है इसलिए इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग अपना समर्थन जार्खन पार्टी को दे रही है पर सो से आजशू के यहां पास रहे चंद प्रकास चोधरी जी उन्होंने किसी कार्शकर्ता को सामने नहीं लाया वह सिदे सिदे अपनी पत्नी को लेकर आए आप यहां की जागरूग जनता रामगड की जागरूग जनता ममता देवी को लेकर आई एक आंदोलन को लेकर और उस आंदोलन के पिडित आज भी उसी हालत में है वो विधायक जरूर हो गई लेकिन उस आंदोलन के पिडित दो दो परिवार जिनकी बच्चों क के हत्या हुई थी तो आज भी उसी हालत में उनकी कोई पूछ नहीं हुई फिर भी कांग्रेस जैसी बड़ी पार्टी के पास एक भी कार्ज करता नहीं है जिनको उसके बिकल्प में खड़ा करते वह उनके पती को लेकर चले आए तो क्या उनके परिवार वाले ही यहां के ली के कारण है वह यह है कि हमारी पार्टी इंडिया यूनियों मिस्लिम लीग और जहरकन पार्टी दोनों की विचारधारा बिल्कुल सेम है और जिस तरह से अभी गडबंधन की सरकार है पिछले तीन सालों से जनता जो है उपक्षित है आप तमाम लोग जान रहे हो जहरकन की जनता भी जान रहे है कि जिस तरह से सरकार को काम करना चाहिए था तो कहीं न कहीं जो है उसमें फेल है